हेलो एब्रिवन आज की क्लास में चाप्टर टू यानि की सेक्शुल रीप्रडक्शन इन्फ्लारिंग प्लांट्स को आगे कंटिन्यू करते हुए मैं आपको टॉपिक पॉलेन वियाबिलिटी एक्स्प्लेन करने जारे हुँ ठीक है कई लोग इसको पॉलेन वियाबिलिटी भी बोलते हैं कई लोग इसको पॉलेन वियाबिलिटी भी बोलते हैं इसे इसके स्पेलिंग पे कोई फर्क नहीं परना है चीक है अब इसको समझने के लिए जो सबसे पहली बात यहां आपको समझनी है वो यह है कि यह एक टाइप की हैं इसकी अबिलीटी है बहुत आसान तरीक happened आपको चीख मैंने आपको तो तो pollen grains के यहां लैंड करने के बाद अब pollen grain यहां लैंड तो कर गया है बट यह फिर भी यहां से germinate करके और embryo sac तक क्या नहीं कर सकता male gametes को नहीं पहुँचा सकता तो वैसे case में हम क्या बोलेंगे कि यह pollen grain viable नहीं है तो यहां पे viability का साफ साफ मतलब क्या निकल के सामने आता है कि pollen grains के viability को समझने के लिए यहां पे आपको इस बात को समझना है कि यह pollen grains की एक type की ability है जो pollen grains को यह allow करता है कि उसको male gametes को कहा तक transfer करना है embryo sac तक transfer करना है जब तक transfer नहीं होगा तब तक क्या नहीं होगा fertilization नहीं होगा ठीक है तो यहां पे इसका क्या मतलब है यह एक basic phenomena है बहुत चोटी सी बात है यह समझने के लिए अगर आप इसको crystal clear form में समझ रहा है तो इसको लिखना कैसे है आपको pollen viability refers to the ability अब यहां आपको ध्यान देना है क्या है यह ability है कहीं ऐसा ना हो कई बच्चे के दिमाग में यह बात आ जाती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि यह pollen grain का कोई पार्ट है क्या है नहीं है पता नहीं हमें बात समझ नहीं आ रही वहां पे तभी मैंने आपको start करते के साथ एक बात explain की यह एक type की ability है जिसको किसके लिए यूज करना है आपको pollen grains के लिए यूज करना है ठीक है तो यहां पे कि मेल गेमिट्स को कहां तक transfer करना है embryo sac तक transfer करना है क्या करना है embryo sac तक transfer करना है मेल गेमिट्स को आपको पता है आगे भी मैं आपको explain करूँगी male gamit pollen tube के थू रन करते हुए कहां तक जाएंगे embryo sac तक जाएंगे अगर pollen grain वियबल नहीं है तब तो आगे ये पूरा discussion करने का कोई मतलब भी नहीं होता है फिर्स पॉइंट फिर से repeat कर दियू मैं आपको यहाँ पे that is pollen viability refers to the ability of the pollen to perform its function of delivering male gametes to the embryo sac बहुत असान हो गया चीख है तो यहाँ पे pollen viability का क्या मतलब समझा आपने कि pollen grains की ऐसी ability है जिसकी वज़ा से pollen grains किस चीज के लिए capable होते है कि वो male gametes को कहा तक पहुचा सके embryo sac तक पहुचा सके इतनी बार मैंने repeat कर दिया है तो आपको याद होगी गया होगा अभी तक अब यहाँ पे एक दूसरी बात जो आपको समझनी है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप एक और misconception बिठा ले अपने दिमाग में कि इसका यह मतलब है कि हो सकता है हर pollen grain की variability सेम होती होगी तो नहीं ठीक है species to species यह क्या होता है वेरियेबल होता है ठीक है species to species क्या होता है यह viability variable होती है ठीक है उसके लिए यहाँ पे second point है this functional property कोन से property जो capability ability की हम बात कर रहे थे उसकी बात की जारीना पे this functional property of the pollen after their release from the anther release from the anther varies greatly from species to species and its quality is assessed on the basis of its viability यानि कि जितनी अच्छी viability होगी उतनी अच्छी इसकी quality मानी जाती है ठीक है और यह तो बहुत common सी बात है release from the anther ठीक है अब यह कहां से release हुआ है यह story आप बहुत अच्छे से जानते हैं मैंने बहुत ज़्यादा explain कर रखा है इस चीज को जब आपने क्या पढ़ा था Microsporogenesis पढ़ा था Microsporogenesis की पूरी explanation सुनने के बाद वहां आपको यह बात clear हो गई होगी कि anthers are responsible for production of pollen grains यही बात यहाँ पे लिखी हुई है और इस point में आपको कौन सी बात समझाई गई है कि यह जो capability है यह species to species vary करेंगे यहाँ पे example से आपको यह चीजे और अच्छे तरीके से clear हो जाएंगे जैसे कुछ serious में अगर हम बात करते हैं जैसे सबसे common rice and wheat की बात करते हैं तो वहां पे pollen grains within 30 minutes मतलब कि 30 minutes के बात बात वह अपनी वियाबिलिटी वहां पे lose कर लेते हैं तीस मिनट के बार उनकी वियाबिलिटी खत्म हो जाती है तो यही मैंने यहाँ भी note कर रखा है mention कर रखा है आपके लिए इस एक्जाम्पल से forming in some cereals such as rice and wheat बहुत कॉमन है rice and wheat ठीक है pollen grains lose viability within 30 minutes ठीक है यह questions पूछे जाते हैं वहां आपको options दिये जाएंगे ठीक है तो then यह question पूछा जाता है कि maximum कितनी viability अभी तक record की गई है तो यह एक अच्छा खासा question है जो copyrighted नहीं है कि सर्फ bio में पूछा जाएगा interesting question होने की वज़े से इसको other competitive exams में भी पूछा जाता है तो यहाँ पे आपको लियूपीन का नाम याद रखना है scientific name या biological name इसका क्या है lupinus arcticus इन seeds की जो viability है वो 10,000 years की record की गई है तभी मैंने यहाँ पे आपको लिख भी दिया है the world's oldest known viable seeds कितना है यह 10,000 years old बहुत interesting data है यह और 10,000 साल याद करने में भी थोड़ी आसानी होती है अब थोड़ा यह data होता 10,000 something something तो उस तरीके से आपको याद करने में इसको दिखकत आ सकती थी बट यह बहुत आसान है 10,000 आप easily याद रख सकते हैं तो यह एक बहुत आसान सा simple सा बट समझने वाला topic था जो कि मैंने आपको explain किया आज की class में बहुत अच्छे तरिके से आज के लिए इतना ही मिलती हूँ आसे next वीडियो में एक और interesting topic के साथ Thank you for watching